अमरूद के बड़े पौधे को छोटे गमले से बड़े पॉट में या बड़े Grow bag में कैसे शिफ्ट करें, ये देखिए दोस्तों, ये अमरूद का वही प्लांट है जो मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था। अब इसे मैं बड़े Grow bag में, ये 12 बाई 12 के Grow bag में लगा हुआ है, मैं इसे 18 बाई 18 के Grow bag में शिफ्ट करने जा रहा हूँ। तो आप लोग इसको पूरा देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ मिस ना हो, इसमें क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए और क्या हमें इसकी केयर करनी चाहिए पॉट शिफ्ट करते समय। इससे पहले अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो के, के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। दोस्तों 18 बाई 18 के Grow bag में हमने मिट्टी भरी हुई है हमारी, चूँकि ये मेरी पहले की मिट्टी भरी हुई है। देखिए इसमें अर्थवॉर्म्स, केचुए जो कि हमारी मिट्टी को और ज़्यादा उपजाऊ बनाते हैं, तो मेरे सभी Grow bags में लगभग केचुए आपको मिल जाएंगे। इसमें से मैंने मिट्टी बीच में से निकाल लिए, थोड़ा गड्ढा कर लिया है ताकि जो मैं दूसरे Grow bag से अमरूद का पौधा निकालूंगा उसे इसमें शिफ्ट कर दूंगा ईजिली। अब आपको क्या करना है, मिट्टी निकाल लेने के बाद हमें जो हमारा अमरूद का जिस Grow bag में लगा हुआ है इसमें हमें चारों तरफ से मिट्टी हल्की कर लेनी है। और दोस्तों एक बात का ख़ास ध्यान रखिएगा कि जिस भी पॉट से हमें पौधा निकालना है उसमें आप निकालने से के टाइम से दो दिन पहले से वाटरिंग बिल्कुल बंद कर दीजिएगा, पूरी तरह से मिट्टी ड्राई हो जाए तो मिट्टी फिर हल्की हो जाती है, भुरभुरी हो जाती है और पौधा ईजिली निकल जाता है Grow bag से। देखिए इस प्रकार हम चारों तरफ से मिट्टी को हल्की कर लेंगे और जब मिट्टी हल्की हो जाएगी, मिट्टी के पॉट से पौधों को निकालना कुछ इजी होता है comparison to plastic pot grow bag. अब इससे हमें पौधे निकालने हैं तो थोड़ी मेहनत ज़्यादा लगेगी क्योंकि जो पॉलीथीन है हमारी Grow bag है, ये मिट्टी को एक तो हल्की होती है तो इसमें से पौधा जल्दी निकल नहीं पाता है। तो इसके लिए हमें चारों तरफ से मिट्टी हल्की कर लेंगे और हल्की हो जाएगी मिट्टी तो फिर पौधा ईजिली बाहर आ जाएगा। चारों तरफ से थोड़ी थोड़ी मिट्टी निकल जाएगी तो फिर स्पेस मिल जाएगा Grow bag में, पॉलीथीन में, तो पौधा बाहर निकल जाएगा आराम से। दोस्तों मेरी वीडियो आज काफ़ी दिनों बाद आ रही है क्योंकि मेरे यहाँ थोड़ा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था और जगह नहीं मिल पा रही थी, समय नहीं मिल पा रहा था कि मैं वीडियो बनाऊं। तो अब से मेरी वीडियो कंटिन्यू होगी। तो अभी तक के लिए सॉरी कि मैं आप लोगों को रेगुलर वीडियो नहीं बना के अपलोड कर पाया। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार हमने इस Grow bag से मिट्टी हल्की करते हुए हल्के हल्के पन, पन, पॉलीथीन को हमने पीछे किया और फिर पौधे को Grow bag से बाहर कर लिया। दोस्तों गमला चेंज करने का साइज़, बड़े साइज़ में बड़े Grow bag में लगाने का जो सही समय होता है मानसून का सीज़न होता है। अभी हमारे यहाँ से मानसून बारिश का सीज़न ख़त्म नहीं हुआ है, अभी बारिश मौसम भी सही है, सुहाना है और बारिश भी हो रही है रुक रुक के। तो ये बेस्ट टाइम होता है कि आप अपने पॉट्स को, पौधों को ट्रांसप्लांट करें। इस प्रकार देखिए हमने पॉलीथीन से निकाल लिया है Grow bag से। अब इसमें जो साइड साइड की मिट्टी है उसे हम हल्के हाथों से निकाल लेंगे। इससे हमारे रूट बॉल्स जो रूट है वो डैमेज नहीं होंगे। बचा के थोड़ा केयर के साथ कि देखिए मिट्टी निकालने से पहले हमें थोड़ी केयर करनी पड़ती है कि मिट्टी हमारी जो है निकले तो हमारी रूट्स डैमेज ना हो। हल्के हाथों से सूखी मिट्टी है तो भुरभुरी निकल जाती है। देखिए हमारे रूट्स हैं, तो इन रूट्स, ये जो साइड रूट्स हैं, फीडर रूट्स होते हैं, इनकी काट छाट कर देंगे तब भी इनसे कोई दिक्कत नहीं होती। जो मेन रूट होता है पौधे का वो डैमेज नहीं होना चाहिए। तो हमने इसमें से हल्की हल्की मिट्टी चारों तरफ से निकाल ली है। अब निकालने के बाद इसे हम शिफ्ट करेंगे बड़े Grow bag में, जिसमें कि अभी हमने आपको दिखाया, जिसमें से हमने मिट्टी निकाल रखी है। तो हम अपने उस Grow bag में जो हमने स्पेस बना रखा है उस स्पेस में हम इस पौधे को शिफ्ट करेंगे। और शिफ्ट करने के बाद हम फिर चारों तरफ से इसमें मिट्टी भर देंगे। रूट हमारी जो है अच्छी तरह मिट्टी के अंदर हो जानी चाहिए, रूट्स हमारी बाहर नहीं रहनी चाहिए। अगर रूट बाहर रह जाएगी तो वो रूट फिर सूखने लग जाएंगी और जिससे पौधे को काफ़ी नुकसान होगा। इस प्रकार देखिए हमने उस गड्ढे में जो बनाया था उसमें हमने अपने पौधे को रख दिया है। अब इसके बाद हम इसमें ऊपर से मिट्टी डालेंगे। सेट हो जाना चाहिए हमारा, नीचे स्पेस नहीं बचनी चाहिए। मैंने उठा के एक बार फिर देख लेते हैं कि मिट्टी पूरी तरह से रूट को कवर कर रही है या नहीं। फिर कवर करने के बाद इसमें हमने अच्छे से सेट कर दिया है प्लांट को और उसके बाद हम इसमें मिट्टी ऊपर से डालेंगे। दोस्तों मेरी जो मिट्टी है गमले की, चूँकि बारिश में ये बाहर रखी हुई थी तो ये गीली है। आप चाहें तो ड्राई मिट्टी भी ले सकते हैं अपने गमले में शिफ्टिंग के टाइम पे, पर जो जब हम ड्राई मिट्टी लेते हैं तो उसमें हमें वाटरिंग भरपूर करनी होती है और मेरी चूँकि मिट्टी गीली है तो मैं इसमें वाटर सिर्फ उतना ही डालूंगा जिससे पौधे की रूट एडजस्ट होने में प्रॉब्लम ना हो। बाकी जो बची मिट्टी हमारे पौधे से निकली है उसमें से जो उनकी रूट्स निकली थी उन्हें हटा के हम उस, उस मिट्टी को भी इस Grow bag में लगा डाल लेंगे, ताकि जो रूट्स हमारी ऊपर जो आपको हल्की हल्की दिख रही हैं फीडर रूट्स, वो सारी मिट्टी के अंदर चली जाए और उन्हें फिर पोषक तत्वों को ग्रहण करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इस प्रकार दोस्तों हमने इसमें मिट्टी भर लिया है।
दोस्तों, जो बारिश के मौसम में इसलिए हमें ट्रांसप्लांट करना चाहिए अपने पौधों को छोटे गमलों से बड़े गमलों में, क्योंकि ये मौसम ऐसा होता है जिसमें हमारे पौधे बहुत अच्छे से ग्रोथ करते हैं, तेज़ी से ग्रोथ करते हैं। तो जब हम इसे शिफ्ट करते हैं तो ट्रांसफ़र शॉक में पौधे जाते हैं और इनको जब अच्छा मानसून, अच्छा मौसम मिल जाता है तो ये पौधे फिर रूट डेवलपमेंट इनकी ईजिली स्टार्ट हो जाती है। और जब एक बार रूट डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाए तो दोस्तों पौधों के आपको कोई नुकसान नहीं होता है। छोटे Grow bag से जब हम नर्सरी से कोई पौधा लाते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी होता है कि हम उसे किसी छोटे बैग, Grow bag या गमले में ही लगाएं, क्योंकि जब हम बड़ा गमला पहले ही दे देंगे, जैसे मैंने अगर इसे 18 बाई 18 का गमला जब ले आया था तभी दे दिया होता तो इसकी जो रूट बॉल्स मैंने आपको दिखाई हैं वो चारों तरफ भर जाती और फिर इस पौधे की एक टाइम के बाद ग्रोथ नहीं होती। तो मैंने इसे छोटे गमले में लगाया, इस पौधे की ग्रोथ हो गई। उस ग्रोथ के बाद अब मैंने इसे निकाल के इस बड़े गमले में लगाया है, तो इस पौधे की ग्रोथ अब जो रूट बॉल्स हैं इस गमले के हिसाब से फिर फैलेंगी तो पौधे का ग्रोथ और अच्छा होगा। तो इस प्रकार देखिए हमने मिट्टी से पूरे रूट्स को ढक दिया है, दबा दिया है। अब इसमें हम, चूँकि मेरी मिट्टी गीली हुई है ऑलरेडी, तो मैं इसमें सिर्फ इतना ही वाटरिंग करूँगा कि पौधा एडजस्ट हो, ट्रांसफ़र शॉक में ना जाए, रूट्स डैमेज ना हो। और वाटरिंग करने के बाद इसे हम एक से दो दिन तक शेडेड एरिया में रख देंगे और फिर शेडेड एरिया में रखने के बाद दो दिन बाद हम इसे धूप में रखेंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।